गुड इवनिंग एवरीवन, मैं अश्विन स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि अब से हर वीक में दो टेस्ट कराए जाएंगे, तो उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम इस वीक के सेकेंड टेस्ट को डिस्कस करेंगे। चलिए आज के इस एसटी को शुरू करते हैं। जो भी लोग लाइव जुड़ चुके हैं, जो भी लोग लाइव देख रहे हैं, उन सभी का welcome. और मैं आपको ये बता दूं कि लाइव चैट के दौरान आप एडवांस में ही क्वेश्चंस के ऑप्शंस को गेस करते रहें। ये बहुत ज़रूरी है कि पता चले कि आपने ऑलरेडी क्या सोचा था। और आ, मैं ये भी बता दूं आपको कि इसका पीडीएफ ऑलरेडी Telegram Channel पे अपलोड कर दिया जा चुका है, आज दोपहर में ही अपलोड कर दिया गया था। तो बहुत ज़रूरी था कि आप सब इसको पहले से ही देख लें और फिर उसके बाद जब आप डिस्कशन करें तो फिर और ज़्यादा ही फ्रूटफुल हो सकेगा। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और पहले सेक्शन की तरफ बढ़ते हैं। जो पहला सेक्शन है वो है कॉमन एरर्स का। सामने स्क्रीन पे आपको पांच सेंटेंसेस दिख रहे हैं। बारी बारी से हम जानते हैं कि कौन से सेंटेंस में क्या प्रॉब्लम है। चलिए पहले सेंटेंस को रीड करते हैं। A large number of people from rural area, from rural India are abandoning farming. Farming को abandon करने का मतलब है खेती को त्याग रहे हैं। Abandon करने का मतलब है त्याग देना और farming का मतलब खेती। तो जो ग्रामीण भारत है, जो गांव के लोग हैं, उसमें से बहुत सारी आबादी, बहुत भारी संख्या में लोग जो है वो खेती के कामकाज को छोड़ रहे हैं एंड मूविंग टू सिटीज़, और शहरों की तरफ मूव कर रहे हैं इन सर्च फॉर एम्प्लॉयमेंट, रोज़गार की तलाश में। एम्प्लॉयमेंट का मतलब रोज़गार होता है। प्रॉब्लम है इसमें ऑप्शन नंबर सी में, जहाँ पर इन सर्च फॉर लिखा हुआ है, जबकि सही फ्रेज है इन सर्च ऑफ। ये तो सत्य बात है कि सर्च के साथ फॉर लगता है, लेकिन अगर सर्च के पहले इन लगा हो तब इन सर्च ऑफ होता है। एक और तर्क सुन लीजिए, सर्च अगर वर्ब है तो सर्च के साथ फॉर लगता है, अगर सर्च एक नाउन है तो सर्च के साथ ऑफ लगता है। ऐसे भी समझ सकते हैं। अदरवाइज इन सर्च ऑफ होता है और अगर इन ना लगा हो तो सर्च फॉर होता है। ये थी इस सेंटेंस की प्रॉब्लम, जिसका मीनिंग था कि ग्रामीण भारत से भारी संख्या में लोग जो हैं खेती किसानी को छोड़ करके शहर की ओर रुख कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर उन्हें ये उम्मीद है कि उन्हें रोज़गार मिल जाएगा। हो सकता है कुछ लोगों को लग रहा हो कि a large number of people from rural India के बाद इज़ होगा, तो मैं उन्हें बता दूं कि आ नंबर ऑफ के साथ प्लूरल वर्ब ही आती है, जब दा नंबर ऑफ लिखा हो तब सिंगुलर वर्ब आती है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू को पढ़ते हैं। It says two of her children, उसके दो बच्चे Study in a private school, एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं, and other in a government school, और एक और बच्चा जो है वो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ता है। क्या आपको ये नहीं मालूम कि जब कहा जाए एक और तो उसके लिए अदर नहीं बल्कि अनदर का यूज़ किया जाता है? क्या कहा मैंने? एक और। हिंदी यही तो आ रही है कि उसके दो बच्चे जो हैं वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं और एक और बच्चा जो है, मतलब उन दोनों के अलावा भी तो एक और बच्चा है, तो वो पढ़ता है गवर्नमेंट स्कूल में। जब ऑलरेडी कोई संख्या आपके पास है उसी में एक का और इजाफा किया जाए तो उसको अनदर बोलते हैं। अगर अनदर को लेके आपको कोई भी डाउट हो तो चैनल के ही प्लेलिस्ट में जहां पर मैंने डिटरमाइनर्स के कुछ लेक्चर्स लिए हैं वहां पर यूज़ ऑफ अनदर भी मैंने बहुत अच्छे से समझाया है, आप उसे देख सकते हैं। नंबर थ्री को पढ़िए, better to reign in hell than serve in heaven. ये एक थॉट है, तो आप चाहे तो इसे थॉट के नज़रिए से करें और चाहे तो इसमें जो लॉजिक है उसको इस्तेमाल करें। अगर आप इसे थॉट से समझना चाहते हैं, जैसे कहा जाए honesty is the best policy, ये सब थॉट्स हैं, हाँ, तो वैसे ही ये भी एक थॉट है और इसकी सही, अ, सही ट्रांसलेशन है better to reign in hell than to serve in heaven. मतलब सर्व के पहले आपको टू लगाना चाहिए। क्यों लगाना चाहिए? अ, चाहे तो आप इसका तर्क ना ही जाने, क्योंकि एक थॉट है तो लॉजिक की बात अक्सर कोई नहीं करता। बाकी इसका लॉजिक ज़रूर है, मैं वो भी बताऊंगा, पर उससे पहले आप इसकी मीनिंग सुन लीजिए। कोई ये कहना चाह रहा है कि अगर आपको स्वर्ग में एक नौकर का काम मिले तो उससे बेहतर है कि आप नर्क का राजा बनना स्वीकार करें। रेन का मतलब है शासन करना और सर्व का मतलब नौकरों की भांति काम करना। स्वर्ग में नौकरों की भांति काम करने से कहीं बेहतर है, बेटर है कि आप नर्क के राजा बन जाएं। तो अब ये इसकी हिंदी हो गई। मैंने आपको ये भी बता दिया कि थॉट है और थॉट में टू सर्व लिखा है। अब लेकिन सबसे ज़रूरी बात जो इस सेंटेंस की ब्यूटी है, जो इस सेंटेंस को स्टैंड आउट करती है, उस बात को सुनिए, हाँ, क्योंकि वो प्योर ग्रामर बेस्ड है। और वो ये कि जब आप कंपैरिजन कर रहे हैं दो सिचुएशंस का, तो उनका मेकअप एक जैसा ही होना चाहिए, एक जैसा स्ट्रक्चर ही होना चाहिए। अगर इधर थर्ड फॉर्म तो उधर भी थर्ड फॉर्म, इधर आईएनजी फॉर्म तो उधर भी आईएनजी फॉर्म, इधर ऑब्जेक्टिव फॉर्म तो जिससे कंपैरिजन हो रहा है उसके पास भी ऑब्जेक्टिव फॉर्म होनी चाहिए। जैसे एंड लिखा हुआ है, एंड के पहले एंड के पहले ही लिखा हुआ है तो ही एंड आई होना चाहिए। क्यों? क्योंकि एंड के पहले ही लिखा है जो कि सब्जेक्टिव फॉर्म में है, तो एंड के बाद आई को होना चाहिए, वो भी सब्जेक्टिव फॉर्म में है। मतलब मैचिंग होनी चाहिए फॉर्म्स की। अगर ही एंड मी लिख देंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि ही सब्जेक्ट है और मी ऑब्जेक्ट है, तो ये तरीका नहीं है। कंपैरिजन जो है वो एक ही जैसे स्ट्रक्चर में होना चाहिए। यहाँ पर टू रेन लिखा हुआ है, देखिए हेल का कंपैरिजन हीवन से हो जाएगा और टू रेन का कंपैरिजन टू सर्व से हो जाएगा। भाई टू रेन एक वर्ब है और टू सर्व भी एक वर्ब ही तो है, इधर टू रेन लिखा हुआ है, उधर केवल सर्व लिखा है, तो ये कोई मैचिंग नहीं हुई ना। तो आप जहाँ पे सर्व लिखा है वहाँ पर टू सर्व लगाइए, मतलब शक्ल सूरत एक जैसी ही रखनी चाहिए whenever there is a case of comparison. ये है इसका लॉजिक। अब कुछ लोग आप में से हो सकता है ये सोचें कि मर्जिंग ऑफ इन्फिनेटिव का तो रूल ये कहता है दैट द सबसीक्वेंट इन्फिनेटिव, यानी कि जो इन्फिनेटिव नंबर टू हो that should be in bare form, उसको उसको बेयर फॉर्म में होना चाहिए। अब बात तो बिल्कुल सही है, लेकिन मर्जिंग ऑफ इन्फिनेटिव कहाँ लगता है कहाँ नहीं लगता, it is a bigger question. इसको भी तो आपको समझना होगा। मर्जिंग का रूल तभी अप्लाई होता है जब दोनों इन्फिनेटिव्स सेंटेंस के एक ही हिस्से में हो। जैसे सेंटेंस बनता है कैसे, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। अगर इन्फिनेटिव्स में मर्जिंग का रूल लग रहा है तो दोनों इन्फिनेटिव्स या तो ऑब्जेक्ट वाली जगह पर हो, मतलब वर्ब के बाद, या तो फिर दोनों इन्फिनेटिव्स वर्ब के पहले हो। यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ पर एक इन्फिनेटिव सेंटेंस के लेफ्ट साइड में है तो दूसरा इन्फिनेटिव सेंटेंस के राइट साइड में है। उनकी पोजीशंस ही बिल्कुल बदल गई हैं, जैसे ईस्ट और वेस्ट, नॉर्थ और साउथ हो। तो इस वजह से कोई कंपैरिजन या मर्जिंग ऑफ इन्फिनेटिव, मतलब कंपैरिजन हो रहा है पर मर्जिंग ऑफ इन्फिनेटिव का रूल यहाँ नहीं अप्लाई होगा। बिल्कुल यही बात जो है क्वेश्चन नंबर फोर में अप्लाई होगी, वहाँ मर्जिंग ऑफ इन्फिनेटिव है। क्यों? क्योंकि मैंने अभी अभी क्या कहा, जब दो इन्फिनेटिव्स मर्ज होते हैं तो मर्ज कब माने जाते हैं कि मर्ज हो रहे हैं, जब वो वर्ब के एक ही हिस्से में हो, या तो वर्ब से पहले ही दोनों इन्फिनेटिव हो या तो वर्ब के बाद ही दोनों इन्फिनेटिव हो, जैसा कि क्वेश्चन नंबर फोर में हुआ है। देखिए ना, शी इज, अब इज नाम की वर्ब आ गई, शी सब्जेक्ट हो गया, इज वर्ब हो गई। अब दोनों ही इन्फिनेटिव आगे वर्ब के बाद में है। पढ़िए ना, बेटर एबल टू एक्ट एक इन्फिनेटिव, दैन टू सिंग दूसरा इन्फिनेटिव। अब यहाँ मर्जिंग ऑफ इन्फिनेटिव का रूल आप लगाइए, क्योंकि इज नाम की वर्ब के राइट साइड में ही दोनों इन्फिनेटिव हैं। राइट साइड मतलब सेम साइड में, एक ही तरफ दोनों इन्फिनेटिव हैं। ऐसे में रूल लगाइए कि पहला इन्फिनेटिव टू लगा सकता है लेकिन दूसरा इन्फिनेटिव अपने पहले टू नहीं लगा सकता। तो सिंग के पहले जो टू लगाया गया है उसको रिमूव कर दीजिए। ऐसे बोलिए, she is better able to act than sing. इसका मीनिंग है कि वो एक्टिंग ज़्यादा अच्छी कर लेती है सिंगिंग के कंपैरिजन में। अगर एक्ट करने की बात आए तो वो ज़्यादा बेहतर है सिंग करने के कंपैरिजन में। सिंग के पहले का टू हटा दीजिए, मर्जिंग ऑफ इन्फिनेटिव के रूल के तहत दूसरा इन्फिनेटिव टू नहीं लगाता। क्वेश्चन नंबर फाइव को पढ़िए।
ये कहता है the violation of human rights, एक अच्छा सेंटेंस है, कॉमन नेचर का सेंटेंस है। ऐसे सेंटेंसेस बहुत पेपर में पूछे जाते हैं। जब आपसे ये पूछा जाए कि बताइए वर्ब सिंगुलर होगी या प्लूरल होगी, और ये सवाल आपसे सिर्फ इसी आधार पर किया जाता है कि आप पता करें कि वास्तविक सब्जेक्ट कौन है और जो भी है वो सिंगुलर है या प्लूरल है। अब आप इसमें देखिए, हैव जो कि प्लूरल वर्ब है उसके पहले ह्यूमन राइट्स लिखा है जो कि प्लूरल है। अब अगर ये जो हैव वर्ब है ये ह्यूमन राइट्स की है तब तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन सच्चाई ये है कि ये ह्यूमन राइट्स की वर्ब नहीं है बल्कि वॉयलेशन की वर्ब है, और वॉयलेशन सिंगुलर है, सिंगुलर है इसीलिए हैव की जगह हैज़ होना चाहिए। अब ये कैसे तय करेंगे कि जो वर्ब है वो ह्यूमन राइट्स की नहीं वॉयलेशन की है? तो उसके दो तरीके हैं। पहला तरीका ट्रिक बेस्ड है या रूल बेस्ड है, वो ये कि जब दो नाउन्स के बीच में ओ एफ ऑफ लगा हो, जैसे देखिए ना वॉयलेशन और ह्यूमन राइट्स के बीच में ऑफ लगा है, तो जब दो नाउन्स के बीच में ऑफ लगा हो तो वर्ब उस नाउन को मिलती है जो ऑफ के पहले हो। किसके? ऑफ के पहले हो। तो ऑफ के पहले वॉयलेशन है इसीलिए वर्ब वॉयलेशन की होगी, वॉयलेशन सिंगुलर है इसीलिए हैज़। और दूसरा तरीका जो कि ज़्यादा रिलायबल है, आपको इसी के सहारे ज़्यादा रहना चाहिए, और वो ये कि आप हिंदी निकाल करके देखिए, फिर समझ में आएगा कि बात किसकी हो रही है। जैसे आपने कहा the violation of human rights मतलब मानव अधिकारों का उल्लंघन, और मैंने कहा गलत है, तो क्या गलत है, मानव अधिकार या उल्लंघन? तो आपके पास जवाब है कि उल्लंघन गलत है, मानव अधिकारों का उल्लंघन गलत है, है पे बिंदी नहीं लग रही है। ऐसे ही इसकी हिंदी निकालिए कि मानव अधिकारों का उल्लंघन कोई स्थान नहीं रखता है एक प्रजातांत्रिक समाज में। एक प्रजातांत्रिक समाज में मानव अधिकारों के उल्लंघन की कोई जगह नहीं है। अब है तो सिंगुलर हो गया, इसीलिए आप हैज़ लगाइए। थोड़ा-थोड़ा दिमाग लगाते रहिए, अपने आप सब कुछ सरल होता जाएगा। इस तरीके से ये पहला सेक्शन ओवर हो जाता है। हाँ, आपका क्या स्कोर रहा है इस सेक्शन में मुझे लाइव चैट के माध्यम से बताते रहें। चलिए सेक्शन नंबर 2 देखते हैं। दूसरा सेक्शन है फिल इन द ब्लैंक्स में, जिसमें 6 7 8 ये तीन क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, द एलिफेंट स्टैम्पीडेड। स्टैम्पीड वैसे तो नाउन के तरीके से यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पर वर्ब के जैसे आया है। स्टैम्पीड का मतलब भगदड़ से है। अब जब वर्ब है तो भगदड़ मचाने से हो जाएगा। तो क्या हुआ, हाँ, उस हाथी ने एक तरीके से भगदड़ मचाई, मतलब वो चलने लगा तेज़ रफ्तार में। एंड फिर ऑप्शंस है put on, carried out, made away with और टो डाउन। आंसर है इसका tore down the makeshift cottage. Cottage मतलब कोई भी कुटिया और मेक शिफ्ट का मतलब है काम चलाओ। तो क्या हुआ, एलिफेंट जो है बेकाबू हो जाता है और एक टूटी फूटी कुटिया को तोड़ देता है, है ना, उसे ध्वस्त कर देता है, गिरा देता है। ध्वस्त कर देना, गिरा देना, इसी को ही तो टीयर डाउन कहा जाएगा। टीयर डाउन का ही सेकेंड फॉर्म टो डाउन है। बाकी जो option number A put on है, कहीं लिख लीजिए। पुट ऑन के दो अर्थ हैं, एक तो कपड़े पहनना और दूसरा वजन का बढ़ना। क्या क्या कहा मैंने? कपड़े पहनना और वजन का बढ़ना। जैसे कोई कहे कि आपने पाँच किलो वजन बढ़ा लिया है, you have put on somewhere five K G in in one month, तो ये पुट ऑन हो गया। और जैसे वजन बढ़ना हो गया। और जैसे कोई कहे wait for a while, let me just put on my T shirt, ज़रा दो मिनट रुको, मैं बस टी शर्ट पहन के आ रहा हूँ, तो ये पुट ऑन के दो मीनिंग हो गए, वजन का बढ़ना और कपड़े पहनना। कैरी आउट एक बहुत ही स्मार्ट फ्रेज है। कैरी आउट करने का मतलब है किसी भी आदेश का पालन करना, किसी भी कर्तव्य का निर्वहन करना, किसी भी कार्य को करना ही कैरी आउट कहा जाता है। फिर ऑप्शन नंबर सी जो लिखा हुआ मेड अवे विद, ये भी एक फ्रेज है। मेक अवे विद का मतलब है किसी वस्तु को चोरी करके भाग जाना, किसी वस्तु को चोरी करके भाग जाना, तो वो मेक अवे विद है। तो आपको सारी फ्रेजेस के मीनिंग मैंने आप बता दिए। देखिए आंसर तो कोई एक ही होगा, लेकिन बाकी ऑप्शंस भी अगर अच्छे हों तो आपको उन्हें भी बराबर वैल्यू देनी चाहिए। कभी ना कभी put on, carry out, make away with की ज़रूरत आपको पड़ सकती है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, it is life threatening to intrude into enemy's camp. अगर आप दुश्मन के कैंप में प्रवेश करते हैं तो ये जीवन को जा जोखिम में डालने जैसा हो सकता है। लाइफ थ्रेटनिंग मतलब जिससे आपकी जान भी जा सकती है। हाँ, दुश्मन के कैंप में जाना जोखिम भरा हुआ है, है ना, उसमें जान जाने का भी खतरा है। इंट्रूड मतलब घुसपैठ करना। अब जब आप इंट्रूड कर रहे हैं तो मैं ही तो बोलेंगे, इसीलिए आपको इनटू ही लगाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एट को देखिए, my relations with Preeti are good. आपको विद लगाना चाहिए क्योंकि आप यही तो बोलेंगे कि प्रीति के साथ मेरे संबंध बहुत अच्छे हैं, प्रीति के साथ, और के साथ की अंग्रेजी क्या होती है, विद होती है, इसीलिए आपने विद लगाया। मुझे उम्मीद है कि आप में से बहुत से लोगों के ये तीनों ही क्वेश्चंस करेक्ट हो गए होंगे। चलिए अगला सेक्शन सेंटेंस इंप्रूवमेंट का है, उसे भी पढ़ लेते हैं।
सेंटेंस इंप्रूवमेंट, जिसमें क्वेश्चन नंबर 9 और 10 है, ये दोनों ही क्वेश्चंस कई मायनों में बहुत अच्छे हैं। जहां क्वेश्चन नंबर 9 ग्रामर के स्टैंडर्ड रूल को समझाता है, वहीं क्वेश्चन नंबर 10, अ, वर्ड ऑफन कंफ्यूज्ड की कैटेगरी का है और बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट इसमें भी है। फटाफट 9 और 10 को पढ़ लेते हैं। पहले नंबर 9 पढ़िए। I did not see him since we met 2 years ago. सरल सा रूल है, ये यूँ कहिए बहुत ही साफ नियम है कि अगर सिंस एक कंजंक्शन हो, सेंटेंस के बीच में हो, हाँ, तो टाइम की बात कर रहा हो वो, तो सिंस के बाद पास्ट इंडेफिनिट का पॉजिटिव आना चाहिए। और देखिए आया है, सिंस के बाद क्या लिखा, वी मेट। ये जो मेट है ये मीट का सेकंड फॉर्म है, ऐसा ही तो पास्ट इंडेफिनिट में होता है। पास्ट इंडेफिनिट के अफर्मेटिव में सीधे मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है। तो सिंस के बाद ठीक लिखा है और पूरा नियम ये है कि सिंस के बाद पास्ट इंडेफिनिट का पॉजिटिव स्ट्रक्चर आना चाहिए और सिंस के पहले प्रायः प्रेजेंट परफेक्ट आना चाहिए। क्या आना चाहिए? प्रेजेंट परफेक्ट आना चाहिए। नियम यही है कि सिंस जब सेंटेंस के बीच में हो, एक कंजंक्शन हो, टाइम की बात कर रहा हो, तो सिंस के पहले प्रेजेंट परफेक्ट और सिंस के बाद पास्ट इंडेफिनिट का पॉजिटिव आना चाहिए। ठीक है, मतलब पॉजिटिव पास्ट इंडेफिनिट से रिलेट करेगा, प्रेजेंट परफेक्ट से नहीं। तो आप ऑप्शंस देखिए ना, ए बी सी और डी, मतलब नो इंप्रूवमेंट, ये सब तो गलत हैं। आपको बी को ही तो चूज करना चाहिए, have not seen, have present perfect में ही तो यूज़ होता है। तो ये इसका सही आंसर हो गया। हिंदी सुन लीजिए, कोई कह रहा है कि मैंने उसे देखा नहीं है, है ना, 2 साल पहले हम मिले थे, तब से मैंने उसको देखा नहीं है, है ना, तब से मैंने उसको देखा नहीं है। तो प्रेजेंट परफेक्ट का नेगेटिव यानी हैव नॉट सीन। अब क्वेश्चन नंबर 10 देख लीजिए। Mister Modi was in Madurai to lay the foundation for an All India Institute of Medical Sciences यानी कि एम्स। मिस्टर मोदी मदुरई में थे, वहाँ पर उन्होंने एम्स का, कोई नया एम्स खुल रहा होगा मदुरई में, तो उसका एक तरीके से शिलान्यास किया। फाउंडेशन को ले किया जाता है, लाई, लेड और लेन नहीं किया जाता। ले, देखिए दो शब्दों में बहुत कंफ्यूजन होता है, एक ले जो कि हम चूज कर रहे हैं यहाँ पर, और ऑप्शन नंबर ए में जो लाई लिखा हुआ है। लाई और ले में बहुत बड़ा अंतर है, सुनिएगा कैसे। लाई मतलब होता है ज़मीन पर लेट जाना, लाई मतलब क्या होता है, ज़मीन पर लेट जाना, और ले का मतलब है किसी भी चीज़ को रखना। क्या कहा मैंने, किसी भी चीज़ को तैयार करना, उसे रखना। अब आप समझिए कि आपका जैसे घर बन रहा हो तो पहली ईंट जो है आप या फिर जो मिस्त्री जो कि घर बना रहा होगा, पहली ईंट को वो रखेगा ना। जब आप रखते हैं कुछ भी कहीं से उठा करके किसी दूसरे स्थान पर, तो उसको ले करना कहा जाता है, लाई करना नहीं कहा जाता। इसीलिए ऑप्शन नंबर सी यानी कि ले का चुनाव करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर 11 से 15 देखते हैं जो कि सिनोनिम्स बेस्ड है। पहला वर्ड है लोकेशियस। लोकेशियस का मतलब होता है टॉकेटिव, जो बहुत ज़्यादा बातें करता हो, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। बाकी ऑप्शंस में जो बी है सलन, सलन का मतलब दुखी से हो सकता है, आप उसे ग्लूमी भी कह सकते हैं। सी ग्रेसफुल मतलब सभ्य जिसको कहा जा सकता है, कर्टियस कह सकते हैं आप उसे। फेरोशियस जो कि डी ऑप्शन है, फेरोशियस का मतलब बहुत ज़्यादा खूंखार, जिसे आप अग्रेसिव भी बोल सकते हैं, फियर्स भी बोल सकते हैं, वाइल्ड भी कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, यहाँ पे जो वर्ड है वो है इम्प्लीड। इम्प्लीड एक वर्ब है जिसका मतलब है किसी पर कोई न्यायालय में मुकदमा दायर कर देना, यानी कि किसी को आरोपी सिद्ध करना। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, क्योंकि इसी का मीनिंग है अक्यूज, अक्यूज यानी कि आरोप लगाना, ठीक है। तो इसे आप इनकल्पेट भी कह सकते हैं, अलीज भी कह सकते हैं, इंडिक्ट भी कह सकते हैं, इम्पीच भी कह सकते हैं, इन सब का मतलब आरोप लगाना हो सकता है। सू भी कह सकते हैं, एस यू ई। और जो ऑप्शन नंबर ए कन्विंस लिखा है उसका मतलब एक तरीके से किसी को, एक तरीके से किसी को मनाना, कन्विंस करना। और नेग्लेक्ट मतलब नज़रअंदाजी करना या लापरवाही करना। रिक्वेस्ट तो आप जानते ही होंगे। 13 में मेंडेशियस वर्ड है। अगर आप डेली वोकैब का सेशन मेरा देखते हो तो अभी शायद मैंने पिछली ही क्लास में मेंडेशियस वर्ड पढ़ाया था। मेंडेशियस वर्ड का मीनिंग होता है जो झूठ बोलता हो, जो एक तरीके से धोखा देने के फिराक में रहता, जो चीट करता। झूठ बोलना धोखा देने जैसा ही तो है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा, डिसेटफुल। डिसेटफुल डिसेट से बना है, डिसेट का मतलब धोखा होता है। राइटियस जो बिल्कुल सही है, न्याय की बात करता है, जिसे आप अपराइट कह सकते हैं, जस्ट कह सकते हैं, अबव बोर्ड भी कह सकते हैं। फिर ऑप्शन नंबर बी में बहुत अच्छा वर्ड है इंसेंस्ड। इंसेंस्ड का मतलब एंग्री होने से हो सकता है, गुस्से में होने से हो सकता है, जिसे आप एजिटेटेड भी कह सकते हैं, जिसे आप इनरेज्ड भी कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्से में होना। डोलोरस का मतलब भी होता है उदास, उदास या खिन्न जिसको कह सकते हैं। एक फ्रेज भी है इन डोलड्रम्स, उसका मतलब भी यही होता है उदास होना, बहुत ज़्यादा सैड होना। इसे आप ग्लूमी, सैड, मोरोस कह सकते हैं, सलन भी कह सकते हैं, डिसमेड, डेजोलेट, मेलेंकॉलिक भी कह सकते हैं, और भी तमाम वर्ड्स हो सकते हैं। डोलोरस और इंसेंस्ड अच्छे वर्ड्स हैं, इन्हें आप जरूर मेंशन कर लें, याद कर लें, ठीक है। ट्रकुलेंट जो कि 14 नंबर पे है, इसका मतलब होता है जो बहुत उग्र हो एक तरीके से, फेरोशियस इसका सिनोनिम हो जाएगा। जस्टिफाइड का मतलब तो सत्य या सही होने से है, कॉशियस मतलब सतर्क, और डॉर्मेंट आपको शायद मालूम हो, जिन खातों में कोई लेन देन नहीं किया जाता लंबे समय तक, उन खातों को डॉर्मेंट अकाउंट्स कहा जाता है। डॉर्मेंट का मतलब ही होता है निष्क्रिय, जिसे आप हाइबरनेटेड भी कह सकते हैं, इनएक्टिव भी कह सकते हैं, क्लोज्ड या इम्पैसिव भी कह सकते हैं। हाँ, डॉर्मेंट वर्ड भी अच्छा है, ट्रकुलेंट वर्ड भी अच्छा है। आप इन सबको सीरियस लें और ज़रूर याद करने की कोशिश करें। फिर 15 नंबर पे है वर्ड मेम। मेम का मतलब होता है एक तरीके से डिसमेंटल करना, बिगाड़ देना। जैसे गांव में कहावत है थोपड़ा बिगाड़ देना, तो वही मेम है। हाँ, इसे आप डिसमेंटल कह सकते हैं, म्यूटिलेट कह सकते हैं और डिसफिगर कह सकते हैं। डिसफिगर फिगर का ऑपोजिट हो जाएगा, है ना। मेम का सिनोनिम क्या क्या हो सकता है? म्यूटिलेट हो सकता है, डिसमेंटल हो सकता है, डिस्टॉर्ट हो सकता है, डिसफिगर हो सकता है। अवॉइड जानते हैं टालना, अपलॉड सराहना करना, एंटाइस का मतलब है अपनी ओर खींचना, अट्रैक्ट करना जिसको बिगाइल भी कह सकते हैं। एंटाइस कोई पॉजिटिव वर्ड नहीं है, इसमें किसी को प्रलोभन दे करके उसका नुकसान किया जाता है, ये इसका मीनिंग है। तो ये था 11 से 15 जिसमें हमने कुछ अच्छे वर्ड्स रखे थे सिनोनिम्स में। अपना अपना स्कोर मुझे मैसेज करते रहें। क्वेश्चन नंबर 16 से 20 which are based on antonyms, हाँ, इनको देखते हैं। इसमें जो पहला क्वेश्चन है 16 नंबर वो है वैगिश। वैगिश का मतलब होता है चंचल, हाँ, चपल जिसको कहा जा सकता है, शरारती जिसको कहा जा सकता है। तो जो बहुत ज़्यादा सीरियस ना रहता हो, जिसे आप ह्यूमरस कह सकते हैं, शैलो कह सकते हैं, फ्लिपेंट बोल सकते हैं। सी ऑप्शन देखिए फ्लिपेंट लिखा है, वो सिनोनिम है। जॉकुलर वर्ड आप देखिए नंबर 1 पे लिखा है, ए पे लिखा हुआ, वो भी इसका सिनोनिम है। वैगिश का मतलब होता है चपल, चंचल, जो बहुत ज़्यादा गंभीर ना हो, बहुत सीरियस ना हो, ह्यूमरस हो, जॉली टाइप का हो, जो एक्सक्यूज मी जोवियल हो, तो जॉकुलर फ्लिपेंट दोनों सिनोनिम हो जाएंगे। विम्सिकल का मतलब होता है इसेंट्रिक यानी कि सनकी, ये विम से बना हुआ है, W H I M Vim का मतलब ही होता है सनक। ऑप्शन नंबर डी इसका सही एंटोनिम होगा। क्यों? क्योंकि वैगिश का मतलब होता है नॉट सीरियस और सोलेम का मतलब है सीरियस, मतलब जो चीज़ों को गंभीरता से ना ले वो वैगिश है, जो हमेशा बहुत गंभीर रहे वो सोलेम है एक तरीके से। 17 देखिए रिवफुली। देखिए मैं बार बार कोशिश कर रहा हूँ अच्छे अच्छे वर्ड्स लाने के लिए, चाहे वैगिश हो, चाहे जॉकुलर हो, चाहे विम्सिकल हो, फ्लिपेंट हो, सोलेम हो, ये सारे वर्ड्स प्रीवियस ईयर्स में कभी ना कभी इनफैक्ट कई बार पूछे जा चुके होंगे। ठीक है, तो आप किसी भी वर्ड को हल्के में ना लें, है ना, हर चीज़ को सीरियस लें क्योंकि हर चीज़ बहुत अच्छी ही रखी है मैंने। रिवफुली, रिव का मतलब दुख से होता है यानी कि उदासी से भरा हुआ, है ना, एडवर्ब है ये, तो आपको ऑपोजिट चाहिए तो चीयरफुली को रखिए क्योंकि वहाँ खुशी की बात होगी। फिर मीगरली, बहुत थोड़ा सा, अगर आप पार्सिमोनियसली का मीनिंग जानना चाहते हैं तो पार्सिमोनियस का मतलब होता है कंजूस, स्टेंजी जिसको कहा जा सकता है, क्लोज फिस्टेड भी जिसको कहा जा सकता है। तो कंजूसी से किसी काम को करना पार्सिमोनियसली। वेहिमेंट होने का मतलब बहुत जोर, प्रबल होना एक तरीके से, वेहिमेंट, वेहिमेंट से बना हुआ है, बहुत बल का प्रयोग करना, है ना, जोर तरीके, पुरजोर तरीके से, जोर शोर से, ये वेहिमेंटली का मीनिंग हो जाएगा। तो रिवफुली जिसका मीनिंग होता है उदास और उसका ऑपोजिट हो जाएगा चीयरफुली। अब ऑप्शन नंबर और क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, सीमी। सीमी का मतलब होता है जिसमें कुछ कमियां हो, हाँ, जो खराब हो चुका हो, उधड़ गया हो एक तरीके से, जिसमें दुनिया भर की खामियां हो। सीमी साइड ऑफ लाइफ, जिसमें जिसमें अच्छे एक्सपीरियंस ना हो, आपने कभी कुछ गलतियां की हो, आपकी लाइफ में कभी कुछ बैड चैप्टर्स आए हों, तो वो सीमी साइड है आपकी लाइफ की, जब आप सुख का भोग नहीं ले पा रहे हैं, हाँ, स्वयं में आप में कुछ गलतियां रही हों, कैरेक्टर आपका खराब रहा हो, ये सब सीमी साइड ऑफ लाइफ है। या या समाज में आपको एक अच्छा दर्जा ना मिला हो, आपने बहुत संघर्ष किया हो, ये सब सीमी साइड ऑफ लाइफ है जिसमें खामियां हैं, खामियां हैं तो सीमी हो जाएगा। और जिसमें खामियां नहीं है, जो आदर्श है वो नोबल, यानी कि इसका ऑपोजिट ऑप्शन नंबर ए में नोबल हो जाएगा। सॉर्डिड सीमी का सिनोनिम है, जैसे सीमी का मतलब होता है खराब, फुल ऑफ फ्लॉज, खामियों से भरा हुआ, वैसे सॉर्डिड का मतलब भी होता है खामियों से भरा हुआ। स्टेडी का मतलब तो निरंतर हो सकता है, एक कहावत नहीं है, slow and steady wins the race. Steady होने का मतलब है धीमे धीमे चलना लेकिन लगातार चलना। डिग्रेडेड का मतलब बेहद खराब, ग्रेड मतलब एक स्तर, डिग्रेडेड मतलब उसका कोई स्तर ना हो। देखिए सीमी, सॉर्डिड और डिग्रेडेड ये सब एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं, तो नोबल इसका ऑपोजिट हो जाएगा, जो एक तरीके से प्योर है, होली है, सैक्रेड है, सैंक्टिमोनियस है, वो सब नोबल में आ जाएगा। स्पोरेडिक का मतलब है जो चीजें इर्रेगुलर हो, यदा कदा, कभी कभार, रुक रुक कर, बिना किसी नियम से, जिनके घटित होने की फ्रीक्वेंसी बहुत कम हो, जिनके घटित होने की फ्रीक्वेंसी बहुत कम हो, यदा कदा कभी कभार, तो ऑपोजिट क्या हो जाएगा सर? फ्रीक्वेंट हो जाएगा, क्योंकि सॉर्डिड मतलब यदा कदा कभी कभार और फ्रीक्वेंट का मतलब अक्सर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी देखिए इर्रेगुलर लिखा है, अगर आपसे कोई कहे कि सिनोनिम्स बताइए स्पोरेडिक का, तो फिर आप फट से जो है इर्रेगुलर को चूज कर लीजिएगा। अच्छा, ऑप्शन नंबर सी देखिए सोपोरिफिक। सोपोरिफिक बेसिकली ड्रग या मेडिसिन्स के लिए यूज होता है, ऐसी दवा जिसको खाने से नींद आ जाए, है ना, उसको सोपोरिफिक ड्रग कहा जा सकता है। हम्म, और स्लीप इंड्यूसिंग जिसको बोलते हैं। डी कोऑर्डिनेटेड मतलब सामंजस्य बहुत बढ़िया बना हुआ हो, तो स्पोरेडिक का क्या मतलब हुआ? इर्रेगुलर, जो चीज रेगुलर नहीं है, सेल्डम है एक तरीके से, ऑपोजिट हो जाएगा फ्रीक्वेंट इसका। ब्लैंड जो कि 20 नंबर पे दिया है, ब्लैंड का मतलब होता है नीरस, इंसिपिड जिसको कहा जा सकता है, टेपिड जिसको कहा जा सकता है, डल जिसको बोल सकते हैं, है ना, जिसमें कोई ऊर्जा ना हो, फटीग्ड जिसको कह सकते हैं। ऑपोजिट चाहिए ना सर, आप जान गए होंगे कि लाइवली होगा, ऊर्जा से भरा हुआ। आप देखिए ना ऑप्शन नंबर बी में इंसिपिड जो लिखा हुआ है वो ब्लैंड का सिनोनिम है। टेम करने का मतलब है चीजों को अपने हिसाब से ढालना, और रैंट का मतलब बड़बोलापन होता है, बोस्टफुल जिसको कहा जा सकता है, है ना, बम्बार्डिंग या बम्बास्टिंग जिसको कहा जा सकता है। तो ब्लैंड का मतलब है जिसमें डल जिसको कह सकते हैं। तो ऑपोजिट हो जाएगा लाइवली, यानी कि एक्टिव या चीयरफुल जिसको कहा जा सकता है। अपना अपना स्कोर मैसेज करें इस सेक्शन का भी। और चलिए ईडियम्स एंड फ्रेजेस जो कि अगला सेक्शन है उसको पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 से 25 which are based on idioms and phrases, फटाफट इन्हें सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन नंबर 21, रनिंग सोर। अगर आपको मालूम हो कि सोर का मतलब घाव, तकलीफ, कष्ट, कड़वाहट से होता है, तो आप अपने आप समझ सकते हैं कि रनिंग सोर का मतलब है एक ऐसा घाव, एक ऐसा दर्द, एक ऐसी तकलीफ जो कि जस की तस अभी भी बनी हुई है। रनिंग सोर है ना, रनिंग मतलब चल रही है, तो एक ऐसी तकलीफ जो कल भी थी आज भी है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, a constant source of trouble, मतलब जो आपको लगातार कष्ट दे रहा हो, ये है रनिंग सोर का आंसर। फिर 22 देखिए, सेट वंस फेस अगेंस्ट। आप देख के ही समझ सकते हैं, फेस मतलब चेहरा, किसी के सामने अगर आपने अपना चेहरा कर रखा है तो इसका मतलब है, हो सकता है कि आप एक तरीके से बोलते नहीं आमने सामने आ गए हो। Set your face against somebody, juxtapose जिसको कहा जा सकता है, फेस ऑफ जिसको कह सकते हैं, है ना। एक रेसलर आता है और उसी के सामने एक और दूसरा रेसलर आ जाता है उससे फाइट करने के लिए। तो if you set your face against somebody, if you set your face against some situation, uh, some rules, some laws, तो आप खुल करके उसको अपोज करते हैं, विरोध करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होना चाहिए, अपोज स्ट्रांगली, अपोज स्ट्रांगली। फिर क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, a storm in a tea cup. अब आप इसको भी बहुत इजीली समझ सकते हैं। स्टॉर्म मतलब तूफान, टी कप मतलब चाय का कप। क्या ये संभव है कि चाय के कप में तूफान आ जाए? नहीं ना सर, तूफान किसी समंदर में आ सकता है, किसी नहर में तो तूफान नहीं आ सकता ना। मतलब एक तरीके से कहते हैं ना, राई का पहाड़ बना देना, मतलब अजीब बात है, हाँ, झूठ के पुलिंदे बांध देना या एक छोटी सी बात को लेके बवाल मचा देना। टी कप चाय और उसमें तूफान आ जाए, तो एक छोटी सी बात को लेकर बवाल मचा देना, शोरगुल मचा देना। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, commotion over a trivial matter. Trivial मतलब गैर ज़रूरी या फिर अनइम्पॉर्टेंट, जिसे आप पेटी भी कह सकते हैं, P E double T Y. तो एक बेकार की बात को लेकर बवाल मचा देना। Then comes question number 24, by a long chalk. By a long chalk मतलब आपने एक लंबा दायरा खींच रखा है, जिसे आप मेजॉरिटी भी कह सकते हैं, बाई फार भी कह सकते हैं। बाई अ लॉन्ग चॉक मतलब बड़े अंतर की बात की जाएगी। फिर लास्ट क्वेश्चन इस सेक्शन का, यानी क्वेश्चन नंबर 25, वाइल अवे। मैंने इस ईडियम को जब स्टडी किया बेसिकली तो ये एक फ्रेज है, तो पता चला कि वैसे तो वाइल एक कंजंक्शन या प्रेपोजिशन है, पर वाइल का यहाँ पर यूज एक वर्ब के जैसे हुआ है और वाइल का मतलब होता है टाइम को वेस्ट करना। तो while away your time, while away your resources का मतलब है अपने समय या अथवा अपने संसाधनों का बे बेकार के तरीके से दोहन करना एक तरीके से। तो स्पेंड टाइम यूजलेसली इसका सही आंसर हो जाएगा। इस तरीके से ये सेक्शन भी पूरा हो जाता है। फटाफट अपना अपना स्कोर मुझे ज़रूर मेंशन करें और किसी भी तरीके से चीट ना करें, अपने आप को ना चीट करें, दूसरे को तो आप चीट नहीं कर सकते। चलिए मूव ऑन करते हैं। और जिन लोगों का भी स्कोर अच्छा जा रहा है, ये उनकी मेहनत है जिसकी वजह से उनका स्कोर अच्छा जा रहा है। और जिनका भी स्कोर अच्छा नहीं जा रहा है, बड़ा ही सरल सा तरीका है, आप कंसिस्टेंसी को मेंटेन करिए, लगातार प्रयास करिए, हिट करिए चीज़ों को, अपने आप आपका स्कोर भी अच्छा हो सकता है। अब कभी भी नेक्स्ट टाइम जब वाइल अवे आपके सामने आए तो वाइल अवे आपसे हो जाना चाहिए। इसी ट्रेंड को आपको फॉलो करना है। एक बार कुछ ना आए लेकिन दोबारा जब वही दिखे तो you must be able enough to ascertain it, है ना, ये तरीका होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट सेक्शन, नेक्स्ट सेक्शन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, 27, 28 ये बेस्ड है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस में। 26 को पढ़िए। One who is new to a profession, वो व्यक्ति जो किसी व्यवसाय के लिए बिल्कुल नया हो। नया होने का मतलब है जिसके पास कोई अनुभव ना हो, ऐसे व्यक्ति को टायरो कहा जाता है। नेव भी कहते हैं, नियोफाइट भी कहते हैं, ग्रीन हॉर्न भी कहा जाता है। मतलब जिसके पास अनुभव की भारी कमी हो, जो नया नया हो किसी बिजनेस या प्रोफेशन में, टायरो बोलते हैं। नुआंस का मतलब है छोटी छोटी बातें। टाइकून एक बड़े बिजनेसमैन को कहा जाता है और वैंडल तो एक उपद्रवी को कहा जाता है जो तोड़फोड़ मचाता हो, इसी से वैंडलिज्म बनता है। तो जो किसी प्रोफेशन में नया हो उसको क्या कहा जाएगा? टायरो कहा जाएगा। नौसिखिया भी इसे हिंदी में कहा जाता है। Let's read question number 27। A speech और प्रेजेंटेशन मेड विदाउट प्रीवियस प्रिपरेशन, एक ऐसा भाषण जिसकी पहले से कोई तैयारी ना की गई हो, एकदम से आपसे किसी ने मंच पे आने को कहा हो और किसी प्रकार का स्पीच, लेक्चर या प्रेजेंटेशन देने को कहा हो, यानी कि आपने उसकी पहले से बिफोर हैंड कोई प्रैक्टिस ना की हो, एकाएक जब आप कोई भाषण देते हैं, अनप्रिपेयर्ड स्पीच, उसे एक्सटेम्पोर कहा जाता है। बहुत से लोग इसे एक्सटेम्पोर बोलते हैं, बहुत से लोग इसे एक्सटेम्पर कहते हैं। अपना अपना तरीका है, आपको जो ठीक लगता है वो कहिए।
ऑप्शन नंबर ए अच्छा वर्ड है यूफेमिज्म। अगर आप मेरे डेली वोकैब के सेशंस को देखते हो तो मैंने उसमें पढ़ाया था कि ईयू का मतलब प्रशंसा करने से होता है, इसी से यूलॉजी बनता है, यूफोरिया बनता है, हाँ, और यूफेमिज्म तो बनता ही है, यूफेमिनेट भी बनता है। तो यूफेमिज्म का मतलब है किसी की प्रशंसा करना, खास तौर पे चापलूसी करना जिसको कहा जा सकता है। ऑबिचुरी मृत्यु के समाचार को कहा जाता है, अक्सर ऐस-, ऐसा समाचार जो जिसे किसी, अ, प्रिंट मीडिया, डिजिटल मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साथ शेयर भी किया गया हो, डेथ न्यूज़ को ऑबिचुरी कहा जाता है। फिर सोलिलोक्वी का मतलब है खुद से ही बातें करना, इसमें एस ओ एल आया है जिसका मतलब सोलो होता है यानी एक, और एल ओ क्यू का मतलब बातचीत करने से है। तो सोलिलोक्वी का मतलब हो जाएगा बातचीत करना, वो भी अपने आप से। Question number 28, a postmortem examination to discover the cause of death और द एक्सटेंट ऑफ डिजीज। मतलब बेसिकली ये पता लगाना कि व्यक्ति की जो मृत्यु है वो किस वजह से हुई है या बीमारी कितनी ज़्यादा थी, इसे आप ऑटोप्सी कहते हैं। दो प्रकार के टेस्ट होते हैं, डेड बॉडी पे किया जाने वाला टेस्ट ऑटोप्सी है और लिविंग सेल्स पे किया जाने वाला टेस्ट बायोप्सी है। बायो का मतलब ही होता है जिंदा, हाँ, एंडोस्कोपी, नेक्रोप्स, अ, नेक्रोप्सी, ये सारी चीज़ें नहीं होंगी। चलिए अगले सेक्शन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 29 और 30 रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंसेस पे बेस्ड हैं, फटाफट इन्हें पढ़ते हैं। पहला जो क्वेश्चन है 29 नंबर, उसका सेंटेंस नंबर पी देखिए, and the victims are likely to be the poorest of the poor, मतलब जो बहुत गरीब लोग हैं वो पीड़ित होंगे या हैं, as well as the very sources of water, rivers, wetlands and aquifers, मतलब जो पानी के स्रोत हैं वो पीड़ित हैं। तो आपको देख के नहीं लग रहा है कि आप पी से स्टार्ट नहीं कर सकते, एंड आ रहा है। क्यू को देखिए, आप आर से भी नहीं स्टार्ट कर सकते। तो ऐसे ऑप्शंस बिल्कुल ना चूज करें जो पी से या फिर आर से स्टार्ट हो रहे हैं। और ऑप्शंस देखिए तो दो ऑप्शन पी से स्टार्ट हो रहे हैं, दो ऑप्शन, एक ऑप्शन क्यू से स्टार्ट हो रहा है, एक ऑप्शन एस से स्टार्ट हो रहा है। तो पी होगा नहीं, तो आप क्यू या फिर एस की ही पॉसिबिलिटी को तलाशिए। क्यू को पढ़िए, in India water conflicts are likely to worsen before they begin to be resolved. ये जो पानी को लेके समस्या है और जो पानी को लेके <clears throat> एक तरीके से फाइट है, ये इसे रिजॉल्व किया जाए, इसका समाधान निकाला जाए, इससे पहले ही ये बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती है। जैसे कहा नहीं जाता कि एक समस्या का समाधान निकलने से पहले वो समस्या और ज़्यादा बिगड़ जाए। ये क्यों में लिखा हुआ है? हाँ, ये एक इंडिपेंडेंट सेंटेंस है। <coughs> एक्सक्यूज मी।
तो इसकी पॉसिबिलिटी हो सकती है होने की। अब हम सीधे एस को भी पढ़ लेते हैं। Water is radically altering and affecting political boundaries all over world between as well as within countries. मतलब कुल मिला के ये सेंटेंस ये कह रहा है कि जो पानी है, एक तरीके से ऐसा समय आ सकता है कि पानी को लेकर दुनिया भर के देशों में एक तरीके से लड़ाई हो जाए, हाँ, या देश के भीतर अलग-अलग राज्यों में लड़ाई हो जाए। ऐसा तो आपको सुनने को मिलता ही है, केरला और तमिलनाडु के बीच में फाइट का होना, शायद कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में कोई फाइट है, हाँ, किसी डैम को लेकर के, या दिल्ली, पंजाब, हरियाणा इनके बीच में फाइट है, हाँ, नदी के पानी को लेकर। तो इस तरीके से इंटर स्टेट कॉन्फ्लिक्ट्स तो वाटर को लेकर ऑलरेडी इंडिया में स्टार्ट हो ही चुका है। आप अगर एस से स्टार्ट करें तो फिर क्या होगा, देखिए कि वाटर की जो प्रॉब्लम है दुनिया भर में ये कुछ ऐसी है। फिर Q, in India water conflict, हाँ अब आप ध्यान से देखिए, समझिएगा, इंडिया विश्व का एक हिस्सा है। Question number, sentence number S में दुनिया की बात की जा रही है, तो पहले आप दुनिया की बात कर लीजिए, फिर उसके बाद उसको चैनलाइज कर दीजिए एक देश विशेष की तरफ। जैसे किसी क्लोज, किसी, अ, रीअरेंजमेंट में एक तरफ एनिमल्स लिखा है और एक तरफ जो है टाइगर लिखा हुआ है, तो पहले आप एनिमल्स की बात कर लीजिए और फिर उसमें से एक्सक्लूसिवली जो है वो टाइगर्स की बात कर लीजिए। तो आप पहले एस लगाइए और उसकी की दुनिया भर में पानी की ये समस्या है, फिर उसको डेडिकेटेड तरीके से इंडिया को लेकर के बता दीजिए एस क्यू, और फिर आगे का अरेंजमेंट आपको करना ही नहीं है, पी आर हो जाएगा। अब सेंटेंस नंबर 30 को देखिए। P, for one, very few entrepreneurs are willing to take on a new outsource unless it comes with a guarantee of a certain level of sales. हाँ, ये तो पढ़ने में अभी समझ में ही नहीं आ रहा है कि लगभग क्या मीनिंग दे रहा है। ऑप्शंस को देखते हैं सर, एक ऑप्शन पी से है, एक ऑप्शन एस से है, एक क्यू से है, एक आर से है, यानी कि चैलेंजिंग है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि आज की एसटी में बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं, अभी कुछ वक्त पहले सीजीएल का जो प्री एग्जाम्स हुआ था उससे भी लिए हैं मैंने, अभी मतलब बिल्कुल हाल फिलहाल में जो हुआ था वो नहीं, उससे पहले जो सीजीएल प्री हुआ था उसके तमाम क्वेश्चंस इसमें रखे गए हैं। <clears throat> इसका आंसर आर पी एस क्यू है, तो मैं उससे ही आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। Despite being the dominant, R को पढ़ते हैं, despite being the dominant partner in the relationship the outsourcer does not always have all the advantages. मतलब, अ, एक, एक बिजनेस है जिसमें दो पक्ष हैं, एक पक्ष जो सेवाएँ प्रदान कर रहा है और एक पक्ष जो सेवाएँ ले रहा है, यानी जो आउटसोर्सर है जो सेवाओं को दे रहा है एक तरीके से, अ, वो डोमिनेंट पार्टनर होता है लेकिन बिजनेस में, लेकिन उसको हमेशा बहुत सारा एडवांटेज नहीं मिलता। P, for one, very few entrepreneurs are willing to take on A new outsource unless it comes with a guarantee of certain level of sales. मतलब कोई भी बिजनेस है, एक नया, अ, नई डील करनी है तो नई डील आसानी से नहीं होती है जब तक कि गारंटी नहीं मिल जाती है बिजनेस करने वाले व्यक्ति को कि इतनी मात्रा में हम इस प्रोडक्ट को जरूर सेल कर ले जाते हैं। और द ट्रेड रिफर्स टू इट, ये जो इट आप देख रहे हैं ना, the trade refers to it, trade इसे ही क्या कहता है, किसको? ये जो minimum, uh, guarantee of certain level of sales लिखा हुआ है, इसी, इसी को, ये जो आ guarantee of certain level of sale जो कि पी में लिखा हुआ, उसी के लिए इट प्रोनाउन आया है। बिजनेस में इसे क्या कहा जाता है, जो सर्टेन लेवल ऑफ सेल्स की गारंटी है, इसको कहा जाता है मिनिमम गारंटी क्लॉज, जो कि पी में लिखा हुआ। अब आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि कितना स्ट्रॉन्ग रिलेशन है पी और एस के बीच में, है ना। तो अब मेरे हिसाब से सब कुछ सही हो जाएगा, क्योंकि इसी ऑप्शन में तो पी के बाद एस आ रहा है, बाकी सब में तो पहले एस है उसके बाद पी है। एस कैसे आ सकता है, जब तक इट का नाउन नहीं आएगा तब तक इट प्रोनाउन कैसे आ जाएगा। विच मीन्स, आगे पढ़ते हैं, that if an outsourcee is unable to reach an anticipated sales level, he will be compensated for the balance account. मतलब जो प्रोडक्ट बाई कर रहा है किसी कंपनी से, अगर उसको उतनी सेल नहीं होती, उतना वो प्रॉफिट नहीं कमा पाता है, तो जो लॉस होगा उसकी भरपाई वो कंपनी करेगी जिसने अपना प्रोडक्ट उस बिजनेसमैन को, हाँ, या दुकानदार को दिया है। आरपीएस हो जाएगा। और फिर दिस इनवेरिएबली, यही सारी बातें, हाँ, this invariably acts as an incentive for outsourcers to be lax in developing business. ठीक है, इस तरीके से फिर आप इसे अरेंज कर ले जाएँगे। आगे बढ़ते हैं, अगले सेक्शन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 31, 32, 33, ये वॉइस पे बेस्ड हैं, हाँ, इन्हें सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए, जब भी कभी वॉइस के क्वेश्चंस आए तो आप सीधे वर्ब का पार्ट पकड़ें और उसके पैसिव का रूल अप्लाई कर दें। जैसे 31 देखिए, डिड दे पे, ये पास्ट इंडेफिनिट लिखा है। अब पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव वॉज वर और थर्ड फॉर्म से बनता है, यानी कि जो ऑप्शन नंबर डी है वो तो होना ही नहीं है। अब ए बी और सी में से ही चूज कर लीजिए। हाँ, आ, <clears throat> so were the junior doctors being paid, ये भी गलत है, हाँ, क्योंकि जो पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव होता है उसमें बीइंग नहीं आता। ऑप्शन नंबर बी देखिए, were the junior doctors paid their salary on time, यही इसका सही आंसर है। Option number B is the right answer. क्यों? क्योंकि ऑप्शन नंबर सी में आप देख सकते हैं कि जो ऑप्शन नंबर सी है उसमें ऑक्सिलरी वर्ब गलत लगी है। जब डॉक्टर्स प्लूरल है तो वॉज कैसे आ सकता है, वर आना चाहिए। तो option number B is the right answer. 32 देखिए, somebody told me that there had been a robbery in the jewellery एग्जीबिशन। इस बात को बहुत अच्छे से दिमाग में बिठा लीजिए। If ever a sentence starts with there, अगर कोई सेंटेंस कभी भी देयर से शुरू होता है तो कभी भी आप उसका पैसिव नहीं बना सकते, किसी भी सूरत में ये संभव नहीं है। तो there had been a robbery in the jewellery exhibition का पैसिव नहीं बनेगा, समबडी टोल्ड मी का पैसिव बन जाएगा। टोल्ड पास्ट इंडेफिनिट है, आई वॉज टोल्ड कर दीजिए, I was told by somebody, option number B इसका सही आंसर हो सकता है। या फिर हाँ हाँ एक सेकेंड रुकिए, मुझे देखने दीजिए। यस, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो सकता है। I was told by somebody that there had been a robbery in the jewellery exhibition. अब आप क्वेश्चन नंबर 33 को पढ़िए। The hunger shot the tiger, मतलब hunter, I am sorry, the hunter shot the tiger, मतलब शिकारी ने, अ, टाइगर को शूट कर दिया। अब आपको मैं बताऊं कि शूट जिसका सेकेंड फॉर्म शॉट होता है, इसका थर्ड फॉर्म भी शॉट ही रहता है। इत्तेफाक से आज के इस सेशन में तीनों के तीनों जो वॉइस के क्वेश्चंस हैं ये पास्ट इंडेफिनिट के ही रहे। तो the tiger was shot by the hunter, ये इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Option number A को ना चूज करें क्योंकि शूट का थर्ड फॉर्म शूटेड नहीं होता। क्वेश्चन नंबर 34, 35 नरेशन पे हैं, देखिए इन्हें। Rohan said where shall I be this time next month. ये इनडायरेक्ट में आपको लेके जाना है, इंटरोगेटिव सेंटेंस है। जब भी कभी इंटरोगेटिव सेंटेंस किसी डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट हो तो आप दो बातों का ध्यान रखें। पहली बात कि आप डब्ल्यू एच वर्ड को ही कंजंक्शन मानेंगे, और दूसरी बात आगे के सेंटेंस को इंटरोगेटिव से बदल करके असर्टिव कर देंगे। मतलब अगर कहीं पर आर यू लिखा है तो आप उसे बदल करके you are कर देंगे, अगर हैव आई लिखा है तो बदल करके आप उसे आई हैव कर देंगे। तो इसका ऑप्शन क्या हो सकता है? देखिए रोहन वॉन्डर्ड, अब देखिए ऑप्शन नंबर बी गलत है क्योंकि दैट और वेयर दोनों आया है, डब्ल्यू एच वर्ड ही खाली कंजंक्शन बनेगा, दैट की कोई नीड नहीं है। डी ऑप्शन इसका सही आंसर है। Rohan wondered where he would be, I को आप रोहन से बदलिए तो ये ही हो जाएगा और शैल को बदल करके वुड कर दीजिए। शैल को बदल करके प्रायः शुड नहीं किया जाता क्योंकि शैल गागी गे बोलता है और अगर आप शुड कर देंगे तो शुड गागी गे नहीं बोलता, चाहिए बोलता है। इसीलिए मैक्सिमम बुक राइटर्स ये समझाते हैं कि विल और शैल दोनों ही जब इनडायरेक्ट में जाए तो वुड में ही कन्वर्ट होने चाहिए। दिस टाइम को दैट टाइम कर दिया, नेक्स्ट मंथ को फॉलोइंग मंथ कर दिया, इस तरीके से ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाता है। 35 को देखिए, the mother urged the child to come on the footpath. Mother ने, माँ ने बच्चे से बार बार कहा। अर्ज करने का मतलब है कि आप बार बार किसी बात को कहें, इंसिस्ट करें, अपील करें कि वो फुटपाथ पे आ जाए। संभवतः वो सड़क पे चल रहा होगा तो माँ ने कहा कि तुम फुटपाथ पे आ जाओ। अब आप इसमें दो ऑप्शंस को लेकर कंफ्यूज्ड हो सकते हैं।
द मद, जैसे मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर सी को लेकर के अगर आप सी लगाते हैं तो प्लीज़ लिखा हुआ है। देखिए दो बातों को समझिए, एक तो मदर और चाइल्ड के बीच में माँ बड़ी है तो माँ बच्चे से निवेदन नहीं करेगी। दूसरी बात, अर्ज का मतलब निवेदन करना नहीं होता बल्कि बार-बार किसी बात को कहना। तो ऑप्शन नंबर बी को पढ़िए ना, the mother said to the child come, child come, ये बार-बार कहना ही तो हुआ, आओ बच्चा आओ, ऐसे ही तो बार-बार कह रही है वो। तो come child come, come on the footpath, ये ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले सेक्शन को देखते हैं। हमेशा के जैसे इस एसटी में भी और इस सेशन में भी मैंने Cloze-test को स्टैंडर्ड ही रखा है ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उठा सकें। पढ़ते हैं, ये 10 नंबर का Cloze-test है, समझने की कोशिश करते हैं। वाटर प्रॉब्लम इन चेन्नई, चेन्नई में जो पानी की समस्या हुई, अब निश्चित बात आप कर रहे हैं इसीलिए आप द वाटर प्रॉब्लम लगाइए। आर्टिकल ए सम या सच लगाने की ज़रूरत नहीं है, या तो सच अ वाटर प्रॉब्लम हो, नहीं ऐसा कुछ ना करें। चूँकि चेन्नई की पानी की समस्या की बात हो रही तो डेफिनेट एलिमेंट ऐड हो गया, इसी वजह से दा लगा दीजिए। The water problem in Chennai began around the late nineteen fifties, 1950 के अंतिम, जो 1950 का दशक था उसके अंतिम वर्षों में ये प्रॉब्लम शुरू हुई। देखिए जब भी कभी कोई ईयर लिखा हो, जैसे नाइनटीन फिफ्टीज़ लिखा है, नाइनटीन नाइन्टीज़ लिखा हुआ हो, नाइनटीन सेवेंटीज़ लिखा हुआ हो और उसमें अर्ली और लेट लगा हुआ हो, तो अर्ली नाइन्टीज़ अगर लिखा है तो 90 के दशक के शुरुआत के वर्ष, और अगर लिखा है लेट नाइन्टीज़ तो 90 के दशक के बाद के वर्ष। तो ये जो पानी की समस्या चेन्नई की है ये नाइनटीन फिफ्टीज़ के बाद के वर्षों में शुरू हुई। कैसे? With the installation of public taps, ये जो टोटी वाला पानी नहीं होता, पब्लिक टैप्स इंस्टॉल कर दिए गए, लगा दिए गए घर घर में। ऑफन बिलो ग्राउंड लेवल, जो ग्राउंड लेवल था उससे नीचे लगा दिए गए। अच्छा, केम द हैंड पंप। अब आप समझिए, पहले वाटर पब्लिक टैप्स आए, फिर hand pump followed by small borewells, ये सारी चीज़ें बारी बारी से होती रही। शुरुआत पब्लिक टैप से हुई, फिर हैंड पंप्स आए, उसके बाद छोटे छोटे बोरवेल्स भी आए। तो जब ये प्रोसेस चल रहा है तो आप देन लगाइए ना, पहले ये चीज़ हुई, फिर आए हैंड पंप, क्या कहा मैंने, फिर आए हैंड पंप। आफ्टर ना लगाइए सर, आफ्टर केम क्या होता है? अभी आपने कभी ऐसा सेंटेंस देखा है आफ्टर केम? नहीं सर, देन केम लगाइए, समझ रहे हैं। देन एडवर्ब ऑफ टाइम है, आसानी से शुरुआत में आ सकता है। एडवर्ब की ये खूबी है, adverb of time, adverb of place कभी भी सेंटेंस की शुरुआत में आ सकते हैं। इन्वर्ट कर देंगे सेंटेंस को, आफ्टर ऑल्सो इट आ नहीं सकता। आप देयर से कोई सेंटेंस कैसे शुरू कर सकते हैं, कर देते हैं देयर वॉज अ किंग, देयर कोई सब्जेक्ट तो है नहीं, फिर भी आ गया शुरू में। क्यों? क्योंकि एडवर्ब ऑफ टाइम की और एडवर्ब ऑफ प्लेस की ये प्रॉपर्टी होती है कि वो सेंटेंस को लीड कर सकते हैं इन्वर्जन के तरीके से। तो then came the hand pump followed by small borewells. Fortunately, सौभाग्यवश, the ground water level was by and large. Sir ये फ्रेज है, इसमें मेरा और आपका कोई कमाल नहीं है, ये फ्रेज है। बाई एंड लार्ज मतलब काफ़ी हद तक, जब ये समझ सारी सारी चीज़ें हुई, हाँ, उस वक्त तक सौभाग्यवश काफ़ी हद तक जो पानी का लेवल था, ग्राउंड वाटर लेवल था, काफ़ी हद तक संतोषजनक था। ट्रबल बिगैन, समस्याएँ शुरू हुई। बहुत ही स्मार्ट इंग्लिश लिखी कि ट्रबल को नाउन बना करके वर्ब बना दिया गया, सॉरी सब्जेक्ट बना दिया गया और बिगैन उसका वर्ब हो गया। तो trouble began to, options brew, outshine, flow और इमर्ज। आपका मन इमर्ज लगाने का कर सकता है, आप इमर्ज ना लगाएँ सर, ब्रेव करें, क्योंकि इमर्ज एक पॉजिटिव वर्ड है। परेशानियाँ जब शुरू होती हैं तो वो इमर्ज नहीं करती, इमर्ज तो डेवलपमेंट करने के लिए होता है ना। ब्रेव जब चीज़ें धीरे धीरे स्टार्ट हों, पनपने लगे, दिखने लगे, तो वो ब्रेव करती हैं। बाकी आउटशाइन और फ्लो नहीं होगा, फ्लो का कोई लॉजिक नहीं बनता। और आउटशाइन तो एक बहुत ही स्ट्रांग वर्ड है जिसका मतलब है कि आपकी चमक के आगे दूसरे की चमक फीकी पड़ जाए, या फिर आप इतने योग्य हैं कि दूसरा आपके आगे अयोग्य हो जाए। आपने आउटशाइन कर दिया किसी को बिजनेस में या किसी टूर्नामेंट में आपकी टीम ने दूसरे की टीम को आउटशाइन कर दिया, मतलब you turn out to be the winner of that tournament, तो वो आउटशाइन है, जीतना एक तरीके से। तो ब्रेव लगाएं, प्रॉब्लम्स क्रीप जिसको कहते हैं, धीरे धीरे शुरुआत होना। Troubles began to brew when the population crossed the 50 lakh mark. समस्याएं तब शुरू हुई जब चेन्नई की आबादी 50 लाख से ऊपर जाने लगी। The water history of Chennai, the water history of Chennai, फिर ऑप्शन है ऑफ, फॉर, बाई और इन। सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग ऑप्शंस यहीं पर हैं, हालांकि सबसे सस्ते ऑप्शंस लिखे हैं, फिर भी मेरे अपने ओपिनियन में सबसे कंफ्यूजिंग क्वेश्चन यही है, क्या लगना चाहिए सर? फॉर लगेगा, आपको अधिकार दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। किसी समस्या की the water history of Chennai for the past 50 years, flat logic लगाइए, टाइम है, टाइम के लिए आपको फॉर लगाना चाहिए। For 50 years can be characterised by good rains, floods and a few droughts in between. ये जो 50 साल की कहानी है चेन्नई में पानी की, उसको इन चीज़ों में तोड़ा जा सकता है कि कभी-कभी बहुत अच्छी बारिश हुई, इतनी ज़्यादा कभी हुई कि बाढ़ आ गई, और कभी-कभी तो बीच में कुछ सूखा भी आया, कुछ ड्रॉट्स भी आए, ड्रॉट मतलब सूखा। बट द रिस्पॉन्स, आगे बढ़ाया जा रहा है, but the response to the drought this year, इस बार फिर से सूखा आया और उस पर कोई प्रतिक्रिया भी हुई, मतलब एडमिनिस्ट्रेशन ने उससे निपटने की भी कोशिश की। कैसे? Is a reflection of, space है, फिर inaction, lack of imagination and total lack of foresightedness. अब सारे ऑप्शन जो बैक टू बैक आगे लिखे हुए हैं कॉमा लगा करके, उन सब में खामियां ही हैं। इनएक्शन, सक्रियता नहीं दिखाई गई, लैक ऑफ इमेजिनेशन, पहले से कुछ कल्पना नहीं की गई कि इतने बड़े स्केल पे सूखा आ जाएगा, टोटल लैक ऑफ फोरसाइटेडनेस, और आगे का तो कुछ सोचा ही नहीं गया। तो ऐसा ही वर्ड आप फिट करिए ना जो नेगेटिव सेंस देता हो। ये सब तरीके हैं सर Cloze-test को इफेक्टिवली सॉल्व करने के, आगे पीछे सब देखना चाहिए। सर एम्पैथी ना चूज करिए क्योंकि एम्पैथी का मतलब तो दया भाव होता है, अपनापन। डेडिकेशन भी ना चूज करिए क्योंकि डेडिकेशन भी पॉजिटिव वर्ड है। या तो आप डिस्क्रिमिनेशन को चूज करिए या तो फिर एपैथी को चूज करिए। सर एपैथी को चूज करेंगे क्यों? क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन नेगेटिव वर्ड तो है पर उसका मीनिंग होता है भेदभाव, और एपैथी का मतलब होता है नीरसता। यहाँ पर लोग तो आए नहीं जिनसे आप भेदभाव कर रहे होंगे, यहाँ तो आपके तरीके में नीरसता या लापरवाही दिखाई गई है, तो आप एपैथी को चूज करिए। आगे इनएक्शन, लैक ऑफ इमेजिनेशन, ये सब एपैथी के कॉम्प्लीमेंट के रूप में आ जाएंगे, लापरवाही जिसको कहा जा सकता है। फिर आगे पढ़िए, of course water tanker owners have hit a gold mine. अब जब पानी की समस्या होती है तो जो सप्लाई करने वाली कंपनियां होती हैं उनको तो, उनकी तो चांदी लग जाती है। जैसे अगर पानी बहुत गंदा हो तो ये जो प्योरीफिकेशन वाली कंपनियां हैं उनको तो बहुत खुशी होगी ना, उनके प्योरीफायर्स बहुत ज़्यादा बिकेंगे। तो जो सप्लायर्स हैं पानी के, उनके लिए तो एक सोने पे सुहागा आ गया ना, एक गोल्डन टाइम आ गया। और एक फ्रेज है sir, hit a gold mine. Hit a gold mine का मतलब है जैसे आपने एक ऐसी खदान खोदी जिसमें कोयला नहीं बल्कि सोना निकल रहा हो। वैसे तो कोयले की खदान होती है उसमें कहीं कहीं पर, अ, हीरा मिल जाता है कुछ, आ, लेकिन एक तरीके से आपने सोने की खदान खोद ली, मतलब जो बेस्ट अपॉर्चुनिटी होती, गोल्डन अपॉर्चुनिटी, उसको ही कहते हैं हिट अ गोल्ड माइन, क्योंकि वाटर टैंकर्स की सप्लाई बढ़ जाएगी बहुत ज़्यादा। फिर अब देखिए सर, सेवन के बाद फुल स्टॉप लगा हुआ है। ये सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है जब भी कभी किसी भी सेंटेंस की बिल्कुल शुरुआत में फिलर आ जाए तो लगभग कई बार कोई आइडिया नहीं मिलता। खैर कोशिश करेंगे। Is shameful is the absence of. अब आप देखिए प्योर ग्रामर है यहाँ पर, आपने अभी तक कहाँ कहाँ ग्रामर यूज़ की है सुनिए। थर्टी सिक्स में ग्रामर है, थर्टी सेवन में ग्रामर है, हाँ, थर्टी सिक्स, थर्टी सेवन में ग्रामर है, फोर्टी में ग्रामर है और फिर अब फोर्टी थ्री में ग्रामर है। ठीक है, तो ग्रामर और vocab they go hand in hand, हाँ साथ साथ चलते हैं। आप इन्हें सेग्रीगेट करेंगे तो कुछ हासिल नहीं कर पाएंगे। इसमें रिलेटिव प्रोनाउन what का इस्तेमाल करिए क्योंकि व्हाट इज शेमफुल ये एक सेंटेंस बन जाएगा और ये सेंटेंस फिर से जो इज नाम की वर्ब आई है उसका सब्जेक्ट भी बन जाएगा। यही व्हाट की खूबी है कि व्हाट एक समय में दो दो क्रियाओं को हैंडल कर सकता है। पहले व्हाट इज को हैंडल कर रहा है,
और दोबारा में व्हाट इज शेमफुल, ये पूरा सेगमेंट दोबारा आने वाली इज को वर्ब को वर्ब को हैंडल कर रहा है। कैसे? व्हाट इज शेमफुल, जो शर्मनाक है वो क्या है? इज द एब्सेंस ऑफ। अगर आप सर ऑल लगाते हैं तो ऑल दैट भी मांग लेगा, ऑल दैट इज शेमफुल। जैसे बोलते नहीं all that glitters is not gold, तो उसमें दो क्रिया है ना, एक ग्लिटर्स एक इज, तो एक को ऑल मैनेज करता है, एक को दैट मैनेज करता है। जब मल्टीपल वर्ब को एक ही पर्सन को मैनेज करना हो तो only what can do so. ठीक है, याद कर लीजिए इसे। जो, जो शर्मनाक है इज द एब्सेंस ऑफ, किस चीज की कमी शर्मनाक है? Reliable plan, sustainable plan, preventable plan और क्योरेबल प्लान। सर सस्टेनेबल को चूज करिए। कोई भी एक्सक्यूज मी एक्सक्यूज मी कोई भी योजना जो बनाई जाती है और उसमें दूरदर्शिता को दिमाग में रखा जाता है कि लंबे समय तक ये कदम जो है प्रभावी या कारगर बने रहें, तो सस्टेनेबल पॉलिसी होती है सर, सस्टेनेबल इफेक्ट्स होते हैं, सस्टेनेबल प्लान होगा। तो what is shameful is the absence of a sustainable plan to reverse this, to reverse this. और फिर आगे ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस एबरेंट, एबरेंट तो सर किसी सिचुएशन के लिए नहीं आता, एबरेंट किसी पर्सन के लिए आता है, वो व्यक्ति जो रास्ते से भटका हुआ, मानसिक रूप से थोड़ा कमजोर हो। आउटरेजियस गुस्से की बात है, ये क्यों करेंगे आप? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं सर, कैटेस्ट्रॉफिक का चूज करिए। आप ये क्यों नहीं दिमाग लगाते हैं कि आप ऐसे वर्ड्स पकड़िए जो नेगेटिव हैं। कैटेस्ट्रॉफिक कोई भी सिचुएशन होती है जो बेहद भयावह है, खराब है, वो कैटेस्ट्रॉफिक सिचुएशन होती है। तबाही जब मच जाती है तो वो कैटेस्ट्रॉफी ही तो है। तो कोई कह रहा है कि जो ज़्यादा, देखिए एट, नाइन और टेन, इन्हें अटेम्प्ट करना मुश्किल रहा होगा, रहना चाहिए। जानते हैं क्यों? क्योंकि बहुत करीब करीब जो है फिलर्स दे दिए गए हैं, इतने करीब हैं कि ये सिर्फ एक सेंटेंस और इसमें तीन जगह पर रिक्त स्थान है। तो what is shameful is the absence of a sustainable plan. शर्मनाक बात यह है कि हमारे पास कोई सस्टेनेबल प्लान नहीं है, टिकाऊ योजना नहीं है, जिससे हम ये जो, ये जो तबाही मचाने वाली स्थिति है इसको रिवर्स कर सके, मतलब बदल सके, है ना, इसे कम कर सकें। जो वाटर शॉर्टेज का प्रॉब्लम है, आ, उसे वाटर अबंडेंस में कन्वर्ट कर सके एक तरीके से। मेरे अपने ओपिनियन से ये Cloze-test काफ़ी स्टैंडर्ड था, बहुत अच्छा था। अगर आप ऐसे Cloze-test में अच्छा अटेम्प्ट करना शुरू कर देंगे, अच्छी परफॉर्मेंस आपकी आने लगेगी, तो फिर कैसा भी एग्जाम हो, चाहे एसएससी का हो, चाहे बैंक का हो, चाहे डिफेंस का हो, आप ज़रूर अच्छा स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि हर जगह एक अप्रोच काम करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कैसा लग रहा है आपको ये सेशन और ये Cloze-test स्पेशली कैसा लगा आपको, मुझे लाइव चैट के माध्यम से ज़रूर बताएं और अपना स्कोर भी मुझे मैसेज करें।
लास्ट के पांच क्वेश्चंस जो है वो पैराग्राफ पे बेस्ड हैं। आपने पहले ही अगर इस एसटी को सॉल्व किया है तो आपको पता होगा कि ये स्पोर्ट्स पे बेस्ड है और इसमें ये भी बताया जा रहा है कि स्पोर्ट्स यानी खेल कूद का कहीं मतलब नहीं है, इससे देश के बीच में संबंध सुधरेंगे। उल्टा आज के समय में जो खेल कूद की प्रतियोगिताएं हैं वो प्रतियोगिताएं कम एक तरीके से लड़ाई और जंग का मैदान ज़्यादा नज़र आती हैं। यही लिखा हुआ है काफ़ी हद तक, यही कुछ हद तक थीम है इसकी। पढ़ते हैं। I am always amazed when I hear people saying that sports create goodwill between the nations. मुझे हमेशा दंग रह जाता हूँ मैं जब मैं ये सुनता हूँ कि लोगों को कहते हुए कि खेल कूद से आपसी तालमेल अच्छा बनता है दो देशों के बीच में। And that if only the common people of the world could meet one another at football और cricket, that would have no inclination to meet on the battlefield. और ये भी बात कि अगर दो देश की टीमें, हाँ, या एक तरफ से सौ लोग हैं, दूसरी तरफ से सौ लोग हैं और वो एक क्रिकेट ग्राउंड या फुटबॉल ग्राउंड पे अगर मिलते हैं तो कभी भी वो भविष्य में आपस में जंग की मैदान में नहीं मिलेंगे, आपस में लड़ाई नहीं होगी। मतलब अगर दो देशों की टीमें खेल कूद में प्रतियोगिता ले लें तो इसका मतलब है अब उनके बीच के रिलेशंस बहुत अच्छे हो गए हैं, अब वो कभी जो है बैटल फील्ड में नहीं मिलेंगे, लड़ाई नहीं होगी। ये सारी बातें मुझे चकित करती हैं क्योंकि मेरी नज़र में ये सब झूठ है। Even if one did not know from concrete examples, कुछ बताया जा रहा है, the 1936 Olympic Games for instance, उदाहरण के लिए, that international sporting contest lead to orgies of hatred. Orgies of hatred का मतलब होता है एक तरीके से चीज़ों का बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, आ, मतलब उससे बहुत ज़्यादा नफरत पैदा हो जाना एक तरीके से। ऑर्गीज मतलब एक्सेस ऑफ इंडल्जेंस जिसको कहा जा सकता है। One could deduce it from general principles. Nearly all the sports practice nowadays are competitive. सारे स्पोर्ट्स कॉम्पिटिटिव हैं। You play to win, आप सिर्फ जीतने के लिए खेलते हैं, सीखने के लिए नहीं। And the game has little meaning, और आपकी नज़र में प्रतियोगिता का कोई मतलब ही नहीं है unless you do your utmost to win. जब तक आप अपना भरसक प्रयास नहीं लगा देते जीतने के लिए। आप जीत गए हैं तो ही आपके लिए उस गेम का मतलब है। आप एक्सपीरियंस के लिए कोई गेम खेलते नहीं है, कोई स्पोर्ट्समैनशिप नाम की कोई चीज़ होती ही नहीं, हर कोई सिर्फ जीतना चाहता है। In the village where you pick up sides and no feeling of local patriotism is involved. ऐसा होता है कि आप गांव में खेल रहे हैं एक टीम से और फिर आप थोड़ी देर बाद बोल रहे हैं नहीं मैं इस टीम से खेलूंगा। No patriotism, no local patriotism is involved, and it is possible to play simply for the fun and It is possible to play simply for the fun and exercise, मतलब ये संभव है कि आप मौज मस्ती के लिए खेलें, but as soon as the question of prestige arises, लेकिन जैसे ही, हाँ, एक तरीके से प्रेस्टीज को हिंदी में क्या कहा जाता है, अस्तित्व की बात आ जाती है या, या रुतबे की बात आ जाती है। As soon as you feel that you and some larger unit will be disgraced if you lose, और जैसे ही आपको लगता है कि आप बहुत हताश हो जाएंगे या फिर एक बड़ी संख्या के लोग जो हैं, बड़ी संख्या में लोग आपकी हार से बहुत ज़्यादा दुखी हो जाएंगे, the most savage combative instincts are aroused. ये बहुत स्ट्रॉन्ग लाइन है और बहुत भद्दी लाइन है, मतलब चूंकि रियल लाइफ पे बेस्ड है तो आप इसको समझ सकते हैं कि ह्यूमन मेंटालिटी कितनी ख़राब हो गई, हम सब कितने कॉम्पिटिटिव हो गए हैं। तो जैसे ही ये लगता है कि अगर आप हार जाएंगे तो आपको ख़राब लगेगा और फिर जो आपकी पूरी कम्युनिटी है, है ना, हाँ, आपकी टीम है, सबको बहुत ख़राब लगेगा। तभी एक तरीके से लड़ाई जैसी, सैवेज मतलब बेहद ख़राब और कम्बैटिव मतलब झगड़ा, लड़ाई, युद्ध जिसको, इंस्टिंक्ट्स का मतलब है स्वभाव, आपके मन में आता है चाहे चाहे कि मार काट करनी पड़ जाए लेकिन आपको जीतना ही जीतना है, आप किसी भी हद तक जा सकते हैं जीतने के लिए। Anyone who has played even in a school football match knows this. अगर आप में से किसी ने, किसी ने भी अगर स्कूल में भी खेला है तो दो स्कूलों के बीच में जब इंटर स्कूल कंपटीशन होता है तो वहाँ भी किसी भी तरीके से आप सिर्फ जीतना ही चाहते हैं। इसी तरीके से तो स्पोर्ट्स में स्लेजिंग पॉपुलर हो गई। At the international level, sports is frankly mimic <clears throat> warfare. मतलब कहा जा रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आप स्पोर्ट को एक तरीके से युद्ध का अभ्यास ही समझे, छोटा-मोटा युद्ध चल रहा है यही समझें। But the significant thing is not the behaviour and behind the spectators of the nation who work themselves into furies over these absurd contests and seriously believe at any rate for short period that running, jumping and kicking a ball are test of national value. चलिए क्वेश्चंस पढ़ते हैं। The author of the passage believes that, passage के ऑथर को लगता है, क्या लगता है कि स्पोर्ट्स से गुडविल क्रिएट होती है, स्पोर्ट एंटरटेनमेंट है? नहीं, उसको लगता है sport is not a test of national virtue, है ना, आप कुछ भी कर सकते हैं सिर्फ जीतने के लिए। और क्वेश्चन नंबर 47 देखिए, by concrete examples the writer is referring to historic events. वो 1936 के ओलंपिक्स की ही तो बात की गई थी कॉन्क्रीट एग्जांपल्स के माध्यम से, तो बी को चूज करिए, historic events. 48 in competitive games you play to win, आप सिर्फ जीतने के लिए ही खेलते हैं। 49 <clears throat> At the international level sports are an imitation of war. यही तो लिखा था कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो स्पोर्ट्स हैं ये युद्ध का एक तरीके से अभ्यास सा है। और फिर 50 को देखिए, ऑर्गीज आर क्या, एक्सेसिव इंडल्जेंस, मैंने आपको पहले भी बताया था। इस तरीके से आज का ये सेशन ओवर होता है। कैसा था आज के सेशन का कंटेंट और कैसा था मेरा डिस्कशन कराने का तरीका, इन सारी चीज़ों पर अपनी राय ज़रूर दें कमेंट्स के माध्यम से। और मैंने एक भी बार सेशन के बीच में नहीं कहा कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें। प्लीज़ आप अपनी जिम्मेदारी <laughs> समझते हुए इसे लाइक, डिसलाइक जो भी लगता हो, और इसे शेयर भी करने का प्रयास करें अगर आपको सब कुछ ठीक लगता है। बाकी कल सुबह फिर से मिलेंगे डेली वोकैब के सेशन नंबर 7 I guess, हाँ सेशन नंबर 7 के साथ। मैं हर रोज़ अच्छी वोकैब लेकर आ रहा हूँ, मुझे बहुत, अ, प्रोत्साहन भी मिल रहा है, यही मुझे चाहिए। चलिए आज के लिए अभी के लिए इतना ही। हाँ, अपना अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care everyone and good night. Thank you so much for joining me. Thank you so much. Bye bye.